नमस्ते, सिंपली कुक में आपका स्वागत है, आज एक और रेसिपी में आपके साथ शियर करने आई हूँ, आज मैं बनाऊंगी जिसे की बिंगॉली में कहा जाता है भोला माचर टॉक, भोला माचर टॉक यह एक फ्रिश नेम है और टॉक में इसलिए कहा जाता है इस थोड़ा सा ऐल लिया है उसके बाद मैंने आपको सूखी लाल मिर्च को कट करके यह पर एट किया है अगर आपको सूखी लाल मिर्च परसंद नहीं है तो आप हरी मिर्च कभी इस्तमाल कर सकते हो लेकिन हरी मिर्च इस समय मत दीजिए का बाद में दीजिए का और मैंने मीडियम साइज के टमाटर को कट करके उसके बीज निकाल लिये हैं वो मैंने एट किया है और तुरंत ही मैंने हाफ टीस्पून हल्दी और स्वाधनुसा नमक बहुत जादा नमक की ज़रुरत नहीं है थोड़ा सा ही नमक दीजिएगा और फिर हम इसमें प्याज एक मीडियम स थोड़ा सा कलाउन जी देके मैंने फिश को फ्राइ कर लिया है फ्राइ करके अब में फिश को इसमें एट कर दूंगी एट करने के बाद इसे हमें ढखके पाच मिनिट के लिए पकाना होगा जिससे कि टमाटर और प्यास जो है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और ये ग्रेवी जो है बहुत अच्छा बने एकदम सॉफ्ट हो जाए ये सब इसलिए पाच मिनिट बाद देखिए ये बहुत सॉफ्ट हो चुके अब इसमें हम थोड़ा सा पानी आट करेंगे जस्त थोड़ा सा ही ग्रेवी के लिए हम इसमें पानी आट करेंगे पानी आट करने उसके बाद हम इसको थोड़ा सा दूसरे तरफ इसको पल्टा देंगे देखे फिर हम इसको और थोड़ा सा कुक कर लेंगे दो मिनिट के लिए जिस थो दो मिनिट के लिए हम इसको कुक कर लेंगे और यह बिल्कुल रेडी है इसे आप चावल के साथ खाई यह बहुत